एक छोटा सा गांव होता है। उस गांव के लोग खुशी खुशी अपना जीवन व्यतीत कर रहे होते हैं। इस गांव के ज़्यादातर लोग अपना पेट भरने के लिए खेती करते हैं और उस अनाज को नज़दीकी बाजार में बेचकर पैसे कमाते हैं। गांव में बहुत से ऐसे भी लोग होते हैं जिसके पास खेती में काम करने के लिए बैल होते हैं। साथ ही बहुत से लोगों के घर गाय भी होती है। लोग उन गायों का दूध निकालकर गांव से बाहर बने एक बड़े दूध की फैक्ट्री में ले जाकर बेच देते हैं और उससे उन्हें काफ़ी ज़्यादा मुनाफा भी होने लगा था। उस पैसों से सभी लोग अपने अपने घर में खाने पीने की चीज़ खरीद लाते हैं और अपने परिवार के साथ खुशी खुशी रहते हैं। गांव की ज़मीन में पानी की कमी होने के कारण गांव के किसान भाई अपने खेती में सब्जियां नहीं उगाते हैं, उन्हें सब्जी बाहर बाजार से खरीदनी पड़ती है।
इसी बात का फायदा उठाकर गांव में एक महिला सब्जी बेचने आ जाती है। वो घर घर जाकर सब्जी बेचती है। उसके पास की सब्जी काफी हरी भरी और ताजी होती है। उसी कारण गांव के सारे लोग सिर्फ उसी महिला से सब्जी खरीदते हैं। लोगों के रोज रोज उसी से सब्जी खरीदने के कारण उसकी सभी से अच्छी जान पहचान हो गई थी। वो रोज सब्जी बेचने के बहाने लोगों का घर चेक कर लेती थी। एक दिन गांव में रामलाल नाम के व्यक्ति के घर से एक गाय चोरी हो गई। गाय चोरी हो जाने की घटना गांव में आग की तरह फैल गई। गांव के सारे लोग रामलाल के गाय को देखने के लिए सारे गांव के चक्कर मारने लगे। लोगों ने आसपास का पूरा इलाके खोज निकाला, लेकिन उन्हें वो गाय नहीं मिली। फिर से एक दिन किसी दूसरे व्यक्ति के घर से दो सफेद गाय चोरी हो गई। लोगों ने उन गायों को भी काफी खोजा, लेकिन उन्हें निराशा ही हाथ लगी। रोज दिन बेदिन गांव में सफेद गायों के चोरी की घटना बढ़ने लगी। देखते ही देखते गांव की सभी गायें चोरी हो गई, लेकिन गांव वालों को वो गायों को चोरने वाला हाथ नहीं आया। गांव के बाहर बनी एक बड़ी दूध फैक्ट्री से खबर आई कि उस फैक्ट्री में कोई अकेला इंसान ही सारा दूध पहुंचा रहा है और मोटा पैसा कमा रहा है। अब गांव वालों को सारी बात समझ आ गई। एक दिन गांव के सभी लोग अपने घरों के बाहर जमा हो गई और उन्होंने मिलके गाय चोर को पकड़ने के लिए एक प्लान बनाया। एक सुंदर सी दिखने वाली गाय को गांव के बाहर बांध दिया और सभी लोग छुपके से उस गाय चोर का इंतजार करने लगे। रात होते ही वो चोरनी गांव में आती है। लोग उस सब्जी वाली को देखकर चौंक जाते हैं और उसे सबक सिखाने का सोचते हैं। गांव के कुछ लोग उसके पीछे पीछे जाते हैं और उसका ठिकाना देख लेते हैं। उसके ठिकाने पर पहुंचते ही लोग देखते हैं कि उनकी सभी सफेद गाय यहाँ पर रखी हुई है और वो सब्जी वाली एक साधारण महिला नहीं बल्कि एक खतरनाक चुड़ैल है। सभी लोग उस चुड़ैल को देखकर डर जाते हैं और वहां से भाग जाते हैं। गांव के लोग उस चुड़ैल को मारने एक बाबा को लाते हैं और उसे चुड़ैल के पास लेकर जाते हैं। बाबा पहले उस चुड़ैल को सभी गायों को छोड़ने की बात करता है, लेकिन चुड़ैल मना कर देती है। लेकिन बाबा काफी चतुर होता है। वो उस चुड़ैल को लालच देता है और कहता है कि अगर वो सभी गायों को अगर छोड़ती है तो वो उसे करोड़ों का हीरा दे देगा। वो चुड़ैल बाबा के बात को मान लेती है और सभी गायों को छोड़ देती है। सभी गायें अपने अपने घर चली जाती है।
बाद में बाबा उस चुड़ैल को एक चमकता हीरा दे देता है। उस हीरे को छूटे ही वो खतरनाक चुड़ैल जलकर भस्म हो जाती है और इस प्रकार वो बाबा गांव वालों को उस चुड़ैल के चंगुल से छुड़ा लेता है। तो दोस्तों, आपको यह कहानी कैसे लगी कमेंट में ज़रूर बताना और ऐसे मज़ेदार कहानी सुनने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।